नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आज आपको basic electronics subjects के chapter number one diode theory and its application के बारे में बताने वाला हूँ, जिसमें diode का बेसिक क्या होता है, जो pn junction diode होता है वो किस तरह से काम करता है, उसके साथ जो pn junction diodes का बायसिंग क्या है, मीन्स reverse bias होता है और forward bias में किस तरह से काम करता है, साथ में ideal diode क्या है और उसके साथ भी उसका जो अप्रोक्सीमेशन आता है, जो diode का फर्स्ट एंड second approximation होता है, third approximation होता है, तो सेकंड एंड third approximation में diode किस तरह से वर्क करता है वो इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं diode का इंट्रोडक्शन से। तो पहले हम ये जान लें कि diode किससे बना होता है। तो diode एक सेमीकंडक्टर मटेरियल से बना होता है। वो diode क्या है, वो नॉन लीनियर सर्किट एलिमेंट है। जो diode का हम बेसिक यूज़ करते हैं वो AC to DC converter में यूज़ करते हैं। जिस तरह से रजिस्टर होता है तो उसी हिसाब से diode के दो दो टर्मिनल होते हैं, एक एनोड होता है और एक कैथोड कैथोड होता है। तो जब हम diode रजिस्टर की कंपेयर में देखें तो diode की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो नॉन लीनियर होती है, करंट और वोल्टेज के बीच की जो VI characteristics आती है, लेकिन जब रजिस्टेंस में उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स होती है तो वो लीनियर होती है। तो अब क्या होता है, हम diode का यूज़ कहाँ पे करते हैं, तो हम rectifier सर्किट के अंदर ही diode का मोस्टली यूज़ करते हैं। अब देखिए pn junction diode का फिजिकल स्ट्रक्चर कैसे बना होता है। तो फिजिकल स्ट्रक्चर बनाने के लिए मैंने बोला था यहाँ दो टर्मिनल होते हैं, एक एनोड और कैथोड। उसमें क्या होता है, एक पी टाइप का मटेरियल यूज़ किया जाता है और उसमें एक एन टाइप का मटेरियल यूज़ किया जाता है। एक P type semiconductor material and N type semiconductor material, दो टाइप का मटेरियल यूज़ किया जाता है। उसमें से हम pn junction diode को बनाते हैं। जब pn junction diode बनता है तो वो एक इलेक्ट्रिक डिवाइस के तरह से यूज़ करता है और वो करंट को ओनली वन डायरेक्शन में फ्लो करता है। तो उसके दो टाइप्स है, एक forward bias होता है और एक reverse bias होता है। यहाँ पे देखिए मैं आपको उसका सिंबल बताने वाला हूँ, उसके साथ pn junction diode किस तरह से बनता है। तो यहाँ पे देखिए एनोड को हम पॉजिटिव टर्मिनल कहते हैं और कैथोड को नेगेटिव टर्मिनल कहते हैं। साथ में यहाँ पे एक डेप्लेशन रीजन भी बना हुआ है जो यहाँ पे मैंने आपको फिगर में दिखाया हुआ है। एन टाइप और सी पी टाइप के मटेरियल का जो यूज़ होता है, P means positive and N means negative हम कंसीडर करते हैं यहाँ पे। तो दो इलेक्ट्रॉन एंड होल इस तरह से इलेक्ट्रॉन एंड होल्स के तरह से वर्क करता है। तो अब देखिए हम फॉर्मेशन और डिप्लेशन रीजन का फॉर्मेशन किस तरह से होता है। तो डिफ्यूज़न क्या होता है, जो तो डिफ्यूज़न क्या है, जो इलेक्ट्रॉन है वो एक रीजन से दूसरे रीजन में जाते हैं। वो क्या है कि low concentration, high concentration to low concentration. यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ कि एक एनोड है और एक कैथोड है।
यहाँ पे एक जंक्शन बनता है, जो जंक्शन बनता है वो जंक्शन किस तरह से पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों यहाँ पे चार्ज कैरियर होते हैं, एन टाइप मटेरियल और पी टाइप मटेरियल का यूज करके। तो उसका नेट चार्ज क्या होता है, जंक्शन के हिसाब से उसका नेट चार्ज होता है वो कैंसिल हो जाता है। जब वो कैंसिल हो जाता है और जो जंक्शन में कोई भी कैरियर नहीं रहता तो उसे हम डेप्लेशन रीजन कहते हैं। यहाँ पे दूसरी फिगर में आप देख सकते हैं एक एनोड टर्मिनल है, एक कैथोड टर्मिनल है। जो बीच में जो एक दिखाया हुआ है उसे हम डेप्लेशन रीजन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों चार्ज होता है, positive charge and negative charge, दोनों कैंसिल हो चुके होते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद अब देखिए diode PN junction diode as a forward bias किस तरह से वर्क करता है और reverse bias किस तरह से वर्क करता है। तो forward bias के लिए हम क्या करते हैं, पी टाइप को मटेरियल को हम बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट करते हैं और जो एन टाइप मटेरियल होता है उसे हम बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट करते हैं। जब हमारा यहाँ पे forward bias में होगा diode, तब हमारा करंट होगा जो वो मैक्सिमम फ्लो हो जाएगा, क्योंकि जो हमारा इंटरनल रेजिस्टेंस होगा वो ज़ीरो हो जाएगा। जो क्योंकि यहाँ पे जो डेप्लेशन रीजन बनता है हमारा डीआर वो एकदम स्मॉल होगा forward bias में, इसलिए हमारा इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल होगा। तो यहाँ पे forward bias के लिए कंडीशन क्या होती है, तो forward bias की कंडीशन पहले क्या होती है कि एनोड को हमें पॉजिटिव ही रखना है विथ रिस्पेक्ट टू कैथोड। दो टर्मिनल होते हैं उसमें से हमारा एनोड है वो पॉजिटिव ही होना चाहिए और जो पोटेंशियल डिफरेंट मिलता है हमें वो थ्रेशोल्ड वोल्टेज से ज़्यादा होना चाहिए। तो हम अभी हम सोचे कि थ्रेशोल्ड वोल्टेज हम, हम किसको कहते हैं, तो थ्रेशोल्ड वोल्टेज क्या है, जो वोल्टेज हमारा करंट फ्लो होता है उसे forward bias में जंक्शन को तोड़ के जाना पड़ता है, तो उस करंट को हम थ्रेशोल्ड वोल्टेज कहते हैं। अब देखिए reverse bias में क्या होता है, reverse bias में forward bias से उल्टा होता है। तो हमारा एन टाइप का मटेरियल होता है उसे हम पॉजिटिव टर्मिनल देते हैं और जो पी टाइप का मटेरियल है उसे हम नेगेटिव टर्मिनल देते हैं। तो हमारा करंट क्या होगा, वो फ्लो ही नहीं होगा, इसके लिए हमारा जो डेप्लेशन रीजन होगा वो बढ़ जाएगा। डेप्लेशन रीजन जब बढ़ जाएगा तो हमारा करंट फ्लो ही नहीं हो सकता, इसलिए हमारा जो रेजिस्टेंस होगा वो इनफाइनाइट जैसा हो जाएगा। तो हमारा जो डेप्लेशन रीजन forward bias में एकदम ही बड़ा हो जाएगा। और यह ये क्या हो, इस किसमें हो प्रोड्यूस होती है, तो जेनर और एवलांच ब्रेकडाउन जब होता है तभी हमारे ये reverse bias कंसीडर होता है। तो reverse bias की कंडीशन क्या है, तो उसकी कंडीशन क्या होती है कि कैथोड को हम पॉजिटिव रखते हैं और एनोड को हम नेगेटिव रखते हैं। उसका जो पोटेंशियल डिफरेंट होता है वो diode का ब्रेकडाउन वोल्टेज से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो ब्रेकडाउन वोल्टेज किसे कहते हैं? जो मैक्सिमम वोल्टेज फ्लो होता है तब हमारा जंक्शन वो है वो कट हो जाता है, मीन्स के वो हैंडल नहीं कर सकता, उसे हम ब्रेकडाउन कहते हैं। और ब्रेकडाउन को हम पीक रिवर्स वोल्टेज भी बोलते हैं और कई बार पीक इनवर्स वोल्टेज पीआईवी भी बोल सकते हैं। अब हम देखिए diode की VI characteristics क्या है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं diode की forward bias में जब हमारा diode होगा तभी तो कोई दिक्कत नहीं होगी क्योंकि हमारा करंट इजीली पास हो जाएगा। लेकिन जब वो वोल्टेज क्या होता है कि कट ऑफ वोल्टेज और न्यू वोल्टेज होता है उससे ज़्यादा होगा तभी हमारा diode एकदम से, यहाँ पे मैंने ए पॉइंट दिखाया है, उसे हम न्यू वोल्टेज बोलते हैं और उसे हम कट ऑफ वोल्टेज भी बोल सकते हैं। तो जब forward bias कंडीशन में होगा तभी हमारा diode यहाँ से कंडक्ट करना स्टार्ट करेगा। जीरो से हम देखिए तो सिलिकॉन मटेरियल यूज़ करेंगे तो सिलिकॉन मटेरियल के लिए हमारा 0.7 होता है। उसके बाद reverse bias में यहाँ पे हमारे फोर क्वाड्रेंट होते हैं, वो फोर क्वाड्रेंट में reverse bias में इस तरह से वर्क करता है। तो reverse bias में हमारा क्या होता है, यहाँ पे एक ब्रेकडाउन वोल्टेज आता जाता है। उस वो ब्रेकडाउन वोल्टेज जब इंक्रीज हो जाएंगे तभी हमारा ब्रेकडाउन होके पूरा वो होता है वो diode कंडक्ट होना स्टार्ट कर देता है। अब ideal diode क्या है, तो ideal diode क्या है यहाँ पे मैं आपको फिगर के रूप में बताऊंगा कि diode की जो सर्किट है एनोड एट कैथोड, तो वो ओनली forward bias में ही वर्क करेंगे। यहाँ पे हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपको दिखा रहा हूँ करंट और वोल्टेज के बीच का जो रिलेशन है वो ग्राफ में दिखाया हुआ है। फर्स्ट अप्रोक्सीमेशन में क्या होता है, जब फर्स्ट अप्रोक्सीमेशन हम कंसीडर करते हैं तब हमारा diode है वो आइडियल मोड में होता है। इस मीन्स क्या होता है कि उसका जो रेजिस्टेंस होता है इंटरनल रेजिस्टेंस वो ज़ीरो हो जाता है, तो वो वोल्टेज ड्रॉप नहीं करेगा और forward bias में वर्क करने लगेगा। और तभी हमारा diode क्या होता है आइडियल मोड में परफेक्ट स्विच तरीके वर्क करता है। तो अब second approximation and third approximation देखेंगे कि तो सेकंड अप्रोक्सीमेशन में क्या होता है diode का। तो जो सेकंड अप्रोक्सीमेशन में क्या होता है कि यहाँ पे मैंने आपको पहले बताया था कि फर्स्ट अप्रोक्सीमेशन में क्या होता है वो ideal diode की तरह वर्क करता है। तो अभी क्या होता है उसको इनिशियल वैल्यू कोई टर्न ऑन होने के लिए ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन हमारा जो सेकंड अप्रोक्सीमेशन है उसमें हम एक बैटरी का सप्लाई भी देते हैं, उसके साथ ही हमारा diode होता है वर्क करना स्टार्ट करेगा। तो उसकी क्या बोलते हैं हम कट ऑफ वोल्टेज बोलते हैं। तो सिलिकॉन के लिए हमारा जो कट ऑफ वोल्टेज है वो 0.7 है और हमारा जो सिलिक जर्मेनियम के लिए होता है वो 0.3 होता है, जो सेमीकंडक्टर मटेरियल हम यूज़ करते हैं उसके हिसाब से। जो तो 0.7 से कम होगा तभी हमारा diode कंडक्ट नहीं होगा। तो जो हमारा सेवन पॉइंट पॉइंट सेवन वोल्टेज को क्रॉस करेगा तभी हमारा diode एकदम ली कंडक्ट होना स्टार्ट कर देगा। तो उसे हम diode एज ए स्विच भी कह सकते हैं। diode हमारी स्विच तरीके वर्क कर सकती है। अब थर्ड अप्रोक्सीमेशन में देखिए तो थर्ड अप्रोक्सीमेशन में क्या है, एक इंटरनल रेजिस्टेंस भी लगा हुआ होता है। यहाँ पे देखिए वोल्टेज के साथ एक हमने सीरीज में इंटरनल रेजिस्टेंस भी कनेक्ट किया होता है, तो वो रेजिस्टेंस भी थोड़ी वैल्यू को वोल्टेज को ड्रॉप करेगा, उसे हम बल्क रेजिस्टेंस भी कह सकते हैं। तो उस रेजिस्टेंस के हिसाब से हमारा पॉइंट सेवन क्रॉस करेगा तभी से हमारा थर्ड अप्रोक्सीमेशन में diode होगा और forward bias वोल्टेज और forward bias करंट में वर्क करना स्टार्ट करेगा। तभी हमको diode है हमारा हमारा तभी क्या होगा तो कैथोड हमारा पॉजिटिव होगा with respect to anode, anode की कंपेयर में कैथोड हमारा पॉजिटिव होगा। यहाँ पे मैंने आपको diode और उसके अप्रोक्सीमेशन के बारे में बताया है। Thank you for watching my video.